आज हम लोग आपकी कक्षा 12 में पाठ है भाग्य और पुरुषार्थ, जिसके कि लेखक हैं जैनेन्द्र कुमार। आज हम लोग इस पाठ के इस गद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। देखिए, आपको पता है कि आपके बोर्ड के पेपर में इसी तरह से गद्यांश दिया रहेगा और गद्यांश के नीचे गद्यांश के नीचे इस तरह से पांच प्रश्न दिए रहेंगे। आपको गद्यांश पढ़ना होता है और गद्यांश को पढ़ करके ही इन सभी प्रश्नों के उत्तर लिखने होते हैं। यानी कहने का तात्पर्य है कि इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको गद्यांश में ही मिल जाता है। तो देखिए, हम लोगों को क्रमशः एक एक प्रश्न पढ़ना है और इन सभी का उत्तर गद्यांश में से खोज करके लिखना है। लेकिन सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा एक बार गद्यांश को पढ़ लेते हैं, गद्यांश के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इन सभी प्रश्नों का उत्तर लिखना सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए एक बार हम लोग गद्यांश को पढ़ लेते हैं। तो देखिए, लेखक जैनेन्द्र कुमार जी कहते हैं अर्थ। देखिए, अर्थ का मतलब होता है धन, संपत्ति, रुपया, पैसा, आप जो भी कह लीजिए। तो लेखक कहते हैं अर्थ हमारा स्वार्थ बन जाएगा। कामा है तो चलिए इतना समझ लेते हैं। तो देखिए, इतनी लाइन में लेखक ये कहता है कि जब हम पुरुषार्थ करते हैं, जब हम मेहनत करते हैं, तो उससे जो हम धन और संपत्ति कमाते हैं, जिस दिन वह धन और संपत्ति हमारा स्वार्थ बन जाएगा, यानी इस धन और संपत्ति को केवल हम अपने हित में प्रयोग में लाएंगे, हम इस संपत्ति से दूसरे का प्रयोग नहीं करेंगे, केवल अपने स्वार्थ की पूर्ति करेंगे, तब पुरुषार्थ वह नहीं कहलाएगा। यानी तब जो हम वह पुरुषार्थ करेंगे, जो मेहनत करेंगे, जिससे हम संपत्ति कमाएंगे और संपत्ति को हम, संपत्ति का हम दूसरे के परोपकार में थोड़ा सा हिस्सा नहीं लगाएंगे, तब हम उसको पुरुषार्थ नहीं करें कहेंगे। आप मेहनत तो करोगे, पुरुषार्थ तो करोगे, लेकिन उससे जो धन प्राप्त हुआ आपने केवल अपने स्वार्थ के लिए लगाया, दूसरे का परोपकार नहीं किया, तब इसलिए हम लोग उस मेहनत को पुरुषार्थ नहीं कहेंगे। आगे लेखक कहते हैं, अगर भाग्य के परमार्थ से उसे हम नहीं जोड़ सकेंगे, यानी कहते हैं लेखक कह रहे हैं कि जो पुरुषार्थ है उससे जो हमने अर्थ कमाया और जो हमारा भाग्य उदय हुआ, उस भाग्य को यदि हम परोपकार से नहीं जोड़ेंगे, दूसरे के उपकार से नहीं जोड़ेंगे, तब हम उस पुरुषार्थ को पुरुषार्थ नहीं कहेंगे।
आगे लेखक कहते हैं, उस स्वार्थ के चक्र में, उस स्वार्थ के जो चक्र में है, यानी जो लोग स्वार्थी बन गए हैं और पुरुषार्थ करके अर्थ केवल अपने अपने लिए कमा रहे हैं, अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए कमा रहे हैं, जो लोग इस चक्र में फंसे हुए हैं वो भाग्योदय की प्रतीक्षा में रहे ही चले जा सकते हैं। बात को समझिए, बहुत ही प्यारी बात है। देखिए, यहाँ पर बात को समझने की कोशिश कीजिए। आप पुरुषार्थ कर रहे हैं, आप धन संपत्ति अर्जित कर रहे हैं, लेकिन आपका भाग्य तो उदय है, भाग्य तो उदय है, आप धन और संपत्ति प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन हम इसको भाग्योदय नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे? क्योंकि आपने जो पैसा कमाया उससे आपने सुख तो भोगा, लेकिन दूसरे का परोपकार नहीं किया। इस कारण से आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपका भाग्य उदय हो गया है। जिस दिन इस अर्थ से, इस पुरुषार्थ से जो आपने ये धन संपत्ति कमाई है, जिस दिन इसका आप परमार्थ में उपयोग करेंगे, उस दिन आपको अपने आप पता चल जाएगा कि अरे मेरा तो भाग्य उदय हमेशा से रहा है, मुझे तो पता ही नहीं चला। बात शायद आप मेरी समझ रहे होंगे कि जब तक हम पुरुषार्थ का प्रयोग दूसरे के उपकार में नहीं करेंगे, भाग्य उदय होते हुए भी हमें पता नहीं चलेगा कि हमारा भाग्य उदय हो गया है और हम स्वार्थ के चक्र में ही फंसे रहेंगे। देखिए आगे लेखक कहते हैं, वही बात जो मैंने बताया, क्योंकि जिसके उदय की वो राह देखते हैं वह तो उदित है ही। यानी जिसको सोचते हैं कि हमारा भाग्य उदय हो जाए, हमारा भाग्य उदय हो जाए, वो तो उदय ही है भैया, वो डूबा कब है? लेकिन आपको पता क्यों नहीं चला? क्योंकि आप उसकी तरफ पीठ करके बैठे हैं, उसकी तरफ पीठ किए हैं, मतलब आप परोपकार नहीं कर रहे हैं, दूसरे का हित नहीं कर रहे हैं, आप अहंकार में डूबे हुए हैं, इसलिए आपका भाग्य उदय होते हुए भी आपको पता ही नहीं चला कि आपका भाग्य उदय हो गया है, क्योंकि भाग्य तो कभी अस्त होता ही नहीं है। आगे लेखक कहते हैं, इसलिए उन्हें मालूम नहीं है कि जिसको भी वो सामने देख रहे हैं, सामने क्या देख रहे हैं? अपनी धन संपत्ति देख रहे हैं, अपना पुरुषार्थ देख रहे हैं, अपना भाग्य देख रहे हैं, वो सब कुछ जो देख रहे हैं वह भी उसी प्रकाश से प्रकाशित है, यानी उसी पुरुषार्थ के प्रकाश से, उसी पुरुषार्थ से जो भाग्य उदय हुआ है उसी से प्रकाशित है और कमनीय जान पड़ रहा है। देखिए, कमनीय का मतलब कामनाओं को पूरा करने वाला या सुंदर, और सुंदर दिखाई दे रहा है। कहने का तात्पर्य है कि पुरुषार्थ से ही भाग्य का उदय होता है, और जब हम पुरुषार्थ से धन अर्जित करें और उसका परोपकार में प्रयोग न करें तो फिर कभी भी हमारा भाग्य उदय नहीं हो सकता है। कुछ यही बात ये गद्यांश कह रहा है, लेकिन इस पर आधारित प्रश्न कौन से हैं? चलिए अब हम लोग एक एक प्रश्न पढ़ते हैं और उनके उत्तर को लिखना सीखते हैं।
तो देखिए, पहला प्रश्न आपसे कह रहा है, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। तो देखिए, जैसे ही मैंने गद्यांश शुरू किया था तो सबसे पहले आपको यही बताया था, ये पाठ का शीर्षक है और ये लेखक हैं। अब लिखेंगे कैसे, चलिए हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप प्रश्नोत्तर नंबर डालेंगे। आप देख लीजिए कि पेपर में किस नंबर पर है, वैसे ये तीसरे पर ही होता है। आप एक बार देख लीजिए और डालने के बाद कम से कम एक लाइन ज़रूर छोड़िए। उसके बाद हेडिंग डालेंगे संकेत, और दो में से एक गद्यांश जो आप हल करेंगे उसके शुरू का और डॉट डॉट करके अंत का थोड़ा सा डाल लेंगे। उसके बाद जो आपका उप नंबर रहेगा, उप नंबर का मतलब मैं ज़रा सा आपको बता दूं। देखिए, उप नंबर के में का कहने का तात्पर्य ये जो नंबर हैं, ठीक है, ये वाले उप नंबर हैं। प्रश्न नंबर तीन तो आपका मुख्य नंबर हो गया। देखिए, ये तो आपका मुख्य नंबर हो गया, बाकी ये उप नंबर हैं। तो पहला उप नंबर डालेंगे और लिखेंगे उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का शीर्षक भाग्य और पुरुषार्थ और लेखक का नाम जैनेन्द्र कुमार है, और आपका पहला उत्तर पूरा हो जाएगा। देखिए, यदि आप कुछ करना चाहते हैं तो ये जो शीर्षक का नाम है और जो लेखक का नाम है इसको आप काले पेन से लिखेंगे तो बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो ऐसा आप कर सकते हैं। चलिए दूसरा प्रश्न पढ़ते हैं। पुरुषार्थ क्या नहीं कहलाएगा? पुरुषार्थ क्या नहीं कहलाएगा? तो देखिए, यहाँ पर हम लोगों ने इसका उत्तर पढ़ा था। लेखक ने कहा था कि यदि जो अर्थ हम धन संपत्ति कमा रहे हैं वह स्वार्थ बन जाएगा, यानी केवल हम अपने हित में प्रयोग करेंगे, तो जो है उस पुरुषार्थ से जो हमारे भाग्य का उदय होगा, यदि हम अपने सौभाग्य को परमार्थ से नहीं जोड़ सकेंगे तब वह पुरुषार्थ नहीं कहलाएगा। देखिए, यही इसका उत्तर है, लेकिन हम समेट करके संवार करके लिखेंगे कैसे, चलिए देख लेते हैं। देखिए, जब आपका पहला उत्तर पूरा हो जाए तो फिर एक लाइन छोड़ दीजिए, दूसरा उप नंबर डालेंगे और लिखेंगे, जब अर्थ हमारा स्वार्थ बन जाए, हम केवल अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए पुरुषार्थ करें और पुरुषार्थ को भाग्य के परमार्थ से नहीं जोड़ें, तब वह जो पुरुषार्थ है भाग्य नहीं कहलाएगा। और जो है आपका दूसरा उत्तर भी हो जाएगा। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं।
तीसरा प्रश्न कह रहा है, कौन भाग्योदय की प्रतीक्षा में रहे ही चले जा सकते हैं? इसका उत्तर आपने देखिए, मैं यहाँ आपको दिखाया था व्याख्या में, मैंने कहा था कि उस स्वार्थ के चक्र में जो लोग फंसे हुए हैं वो भाग्योदय की प्रतीक्षा में रहे ही चले जा सकते हैं। यानी जो लोग स्वार्थ के चक्र में फंसे हुए हैं वो वो लोग जो है भाग्योदय की प्रतीक्षा में चले जा सकते हैं। लिखेंगे कैसे, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए, जब आपका दूसरा प्रश्न पूरा हो जाए तो फिर एक लाइन छोड़िए, नंबरिंग करिए और लिखेंगे जो लोग स्वार्थ के चक्र में फंसे हुए हैं वो भाग्योदय की प्रतीक्षा में ही रहे चले जाते हैं। कहाँ क्या कठिन है। तीसरा उत्तर भी पूरा हो गया। चलिए चौथा प्रश्न देखते हैं। तो चौथा प्रश्न कह रहा है पुरुषार्थ और परमार्थ शब्द का अर्थ लिखिए। तो ये शब्द हैं कहाँ गद्यांश में, चलिए पहले देख तो लें। तो देखिए यहाँ पर परमार्थ दिखाई दे रहा है, यहाँ पुरुषार्थ दिखाई दे रहा है। तो दोनों शब्दों का अर्थ लिखना है। क्या अर्थ होगा मैंने बताया है, वही लिखा भी है। तो चलिए आपको मैं दिखा दूँ। देखिए जब आपका तीसरा प्रश्न पूरा हो तो फिर एक लाइन छोड़ेंगे, नंबरिंग करेंगे, एक तरफ लिखेंगे शब्द और दूसरी तरफ अर्थ, दोनों शब्द लिख देंगे पुरुषार्थ परमार्थ। देखिए पुरुषार्थ का मतलब पराक्रम होता है, कर्तव्य होता है, काम करना होता है, कुछ भी लिख सकते हैं। और परमार्थ का मतलब होता है परोपकार, यानी दूसरे का हित, दूसरे का परोपकार, ठीक है। और ये उत्तर भी पूरा हो जाएगा। चलिए अंतिम प्रश्न देखते हैं। अंतिम प्रश्न कह रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो पहले हम लोग देख तो लें कि रेखांकित अंश है कहाँ पर। तो देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ से लेकर के यहाँ तक रेखांकित अंश खींचा गया है। देखिए ये हमारी दो लाइन बड़ी छोटी ही है, तो मैं थोड़ा आगे से और इधर से लेकर के इस इसकी व्याख्या लिखा हूँ। चलिए मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। देखिए जहाँ तक लाइन खींची है उतने की व्याख्या आपको लिखनी होती है, लेकिन यदि ज़रूरत पड़े तो आप उसके पहले का भी ले सकते हैं, यदि बाद की लाइन की ज़रूरत हो, यदि है तो उसको भी ले सकते हैं। ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि जहाँ तक रेखा खींची है वहीं वहीं की लिखिए, ज़रूरत है तो थोड़ा आगे पीछे भी आप कर सकते हैं। तो मैंने कैसे लिखा है चलिए मैं आपको पढ़ के सुना दूँ। तो देखिए आप चौथा प्रश्न के बाद एक लाइन छोड़ेंगे और नंबरिंग करके हेडिंग डालेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक जैनेन्द्र कुमार जी कहते हैं कि, इतना मैंने अपनी तरफ से जोड़ा है। अब आगे व्याख्या है। हम जिस भाग्य के उदय होने की राह देखते रहते हैं वह भाग्य तो हमेशा उदित ही रहता है, किंतु किंतु एक ही बार लिखना है, किंतु हम अपने स्वार्थ के कारण उसकी तरफ पीठ किए रहते हैं, इसलिए हमें पता ही नहीं चलता है कि जिसको हम सामने से देख रहे हैं, वह भी उसी पुरुषार्थ के प्रकाश से प्रकाशित है और सुंदर दिखाई दे रहा है या इच्छाओं को पूर्ण करने वाला दिखाई दे रहा है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपके रेखांकित अंश की व्याख्या भी पूरी हो जाएगी।